एक बार फिर से आप सभी का आपके YouTube channel KSM English Grammar Classes में स्वागत है। हमारी जो पहले वीडियो आई थी वो इंट्रोडक्शन की आई थी, अर्थात Active और Passive voice कहते किसे हैं। और जो हमारी दूसरी वीडियो आई थी वो वीडियो आई थी जो हमने रूल बताए हैं वो आठों टेंस पे काम करेंगे। बिल्कुल आठों टेंस के Passive voice आप उससे बनाना सीख सकते हैं। लेकिन हमने कहा था कि उसमें एक पॉइंट है, पॉइंट नंबर दो, वो जो पॉइंट है वो बदलता है। जो सहायक क्रिया है उसके आगे लिखा हुआ होगा नियमानुसार, और नहीं लिखा हुआ है तो आपको बताते हुए चलते हैं कि उसमें बदलाव होता है और उसमें बदलाव किस प्रकार से होता है, तो उसके लिए आपको टेंस वाइज जो है वीडियो बताते हैं। तो देखिएगा हमारा जो यूट्यूब चैनल है KSM English Grammar Classes, भाई टोटल वीडियोज अभी तक उनतालीस थी और एक ये आएगी तो चालीस हो जाएंगी। आप देखिएगा हमारा जो टॉपिक है आज का active and passive voice present indefinite tense. आज जो है हम Present Indefinite Tense के Passive voice बनाना सीखते हैं। और हमने जो आपसे वादा किया है कि बिल्कुल जीरो से हीरो तक का सफ़र आपके साथ में करेंगे, बिल्कुल करेंगे। अगर वीडियो आप पूरी देखते हैं तो आपके समझ में ना आए तो आप कमेंट कीजिएगा, फिर आपको बताने का प्रयास करेंगे और बेहतर से बेहतर तरीके से समझाने का प्रयास भी करेंगे। कहा जाता है कि कामयाबी की एक आदत है, जो कर्म करता है या जो मेहनत करता है उस पर फिदा हो जाती है, और जब कामयाबी फिदा हो जाती है तो नाम, पैसा, शोहरत सब कुछ देती है। तो अगर आप मेहनत करते हैं तो बिल्कुल कामयाबी की आदत है वो फिदा हो जाती है। हम भी मेहनत पे लगे हैं और आप भी मेहनत पे लगे रहिएगा। तो देखिएगा आज बनाना सीखते हैं। नंबर एक, सबसे पहले आते हैं पॉजिटिव सेंटेंस। पॉजिटिव सेंटेंस आपको जो दूसरी वीडियो आई है उसमें बताया है, सबसे पहले नया कर्ता और वहाँ पे लिखा हुआ होगा कि सहायक क्रिया नियमानुसार। लेकिन Present Indefinite चूंकि क्लियर है, आज Present Indefinite के सीख रहे हैं, तो इसमें is, M, R, फिर क्रिया की तीसरी अवस्था पॉइंट तीन वही है, फिर उसके बाद में अन्य शब्द और फिर बाई और फिर नया कर्म। तो इस वाक्य को बनाना सीखते हैं। तो देख लीजिएगा ये सब्जेक्ट है आपका और ये वर्ब है और ये ऑब्जेक्ट है। तो नया कर्ता अर्थात ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाते हैं, तो देख लीजिएगा हो जाएगा आ लेटर, आ लेटर, उसके बाद में नया कर्ता हो गया, फिर इज या एम या आर नए कर्ता के अनुसार, तो लेटर अर्थात अकेला है, एक वचन है तो इज हो जाएगा। उसके बाद में क्रिया की तीसरी अवस्था, तो फिर जो आपकी वर्ब है उसकी थर्ड फॉर्म हो जाएगी, तो रिटर्न, और उसके बाद में अन्य शब्द है ही नहीं, आप नियम के अनुसार चलते रहेंगे, बाकी गलत हो ही नहीं सकता। फिर बाई और फिर राम, नाउन का कुछ नहीं कर सकते हैं, प्रोनाउन है तो उसका ऑब्जेक्ट आएगा, नाउन है तो ऐसे ही रहेगा।
अगर आप देखते हैं तो बिल्कुल बनाना सीखेंगे, ऐसा हो ही नहीं सकता। फिर देखिएगा नंबर दो पे देखते हैं निगेटिव। निगेटिव सेंटेंस अर्थात रूल वही रहता है, नया कर्ता, फिर इज या एम या आर, इज या एम या आर, फिर नॉट, फिर क्रिया की तीसरी अवस्था, फिर अन्य शब्द, फिर बाई, फिर नया कर्ता। तो बनाना सीखते हैं, देखिएगा इसको, ये आपका सब्जेक्ट हो गया, ये सहायक क्रिया, ये वर्ब और उसके मैन वर्ब और ये ऑब्जेक्ट। तो सबसे पहले क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट को लाते हैं, तो आ बुक, और बुक अर्थात सिंगुलर नंबर है तो क्या हो जाएगा, इज नॉट. रूल के हिसाब से आप चलिएगा, बनाना आप सीखेंगे, बनाना आप सीखेंगे, हम हर टाइम आपके साथ नहीं रहेंगे। दिमाग भरो, कॉपी नहीं भरनी है, कॉपी लाइफ टाइम साथ नहीं रहेगी, दिमाग हमेशा साथ रहेगा। बोर्ड परीक्षा में कॉपी नहीं ले जाने को मिलेगी। तो देख लीजिएगा, नया कर्ता हो गया, फिर इज या एम या आर, इन तीनों में से एक का प्रयोग करना है, फिर नॉट हो गया, फिर क्रिया की तीसरी अवस्था, टोटल वही नियम रहेगा। तो फिर बाई अर्थात बाट, और उसके बाद में अन्य शब्द नहीं है, जैसे टुडे वगैरह या अन्य शब्द दिए गए होते हैं तो वो यहीं पे लगाते हैं, अगर नहीं है तो फिर बाई, और उसके बाद में गोपाल, नाउन है तो वैसे ही आएगा, तो गोपाल। आप नियम के अनुसार देखेंगे तो बनाना सीखेंगे पक्का। फिर आप देखिएगा interrogative sentence, present indefinite tense के वाक्यों के रूल आपको बता रहे हैं। तो इज या एम या आर नए कर्ता से पहले आ जाएगा, अर्थात डू या डज जो दिया गया होगा वो नए कर्ता से पहले आ जाएगा, फिर नया कर्ता, फिर क्रिया की तीसरी अवस्था, फिर अन्य शब्द, फिर बाई, फिर नया कर्म, और लास्ट में साइन ऑफ इंट्रोगेशन, अर्थात जो हमने आपको बताया है आपको नहीं भूलना है, हंसिया जिसे कहते हैं साइन ऑफ इंट्रोगेशन। तो देख लीजिएगा, ये इंट्रोगेटिव था तो जहाँ पे डू या डज होता है तो ये आपका सब्जेक्ट हो गया, ये आपकी वर्ब हो गई, ये आपका ऑब्जेक्ट हो गया, और वो हेल्पिंग वर्ब, टेंस वर्ब जिसको कहते हैं। तो आपको सबसे पहले आसान के अनुसार यहाँ पे क्या हो जाएगा, इज, फिर उसके बाद में नया कर्ता तो आ सॉन्ग, आ सॉन्ग हो जाएगा, और उसके बाद में क्रिया की तीसरी अवस्था तो यहाँ पे हो जाएगा संग, संग हो जाएगा, उसके बाद में अन्य शब्द है ही नहीं, फिर बाई, और यू का ऑब्जेक्ट में भी यू ही रहता है, और लास्ट में साइन ऑफ इंट्रोगेशन। अब आप एक डब्ल्यू एच वर्ड वाला देख लीजिएगा, जैसे आप कहें डब्ल्यू एच वर्ड का सर रूल नहीं लिखा है, तो डब्ल्यू एच वर्ड का रूल यही रहता है, केवल अंतर होगा तो ई जे एम आर से पहले डब्ल्यू एच वर्ड लग जाएगा। तो आप देख लीजिएगा, सबसे पहले जहाँ पे डब्ल्यू एच वर्ड है उसको वहीं पे रखते हैं, और फिर हिम को इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा, ही, और ही के साथ में किसका प्रयोग करना है, इज का, इज ही, उसके बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म तो हो जाएगा कॉलेड, और उसके बाद में बाई, और उसके बाद में यू को इधर लाएंगे तो यू का यू ही रहता है ऑब्जेक्ट में भी, और अंत में साइन ऑफ इंट्रोगेशन। वीडियो अगर आप रूल जो हैं नोट कर रहे हैं तो आप देख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और अगर आप वीडियो पूरी देखते हैं तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि आप बनाना ना सीखें, बिल्कुल सीखेंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करते रहें, कमेंट करते रहें। और भैया कहाँ ध्यान रखिएगा, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी करना है। बिल्कुल मिलते हैं Present Indefinite के बाद में प्रेजेंट कंटिन्यूअस की वीडियो लेकर के आते हैं कल। कुछ कारणों बस दो तीन दिन जो हमारी लगातार वीडियो आती है वो नहीं आ पाई, कोशिश करते हैं आपको लगातार वीडियो मिलेगी। आप ऐसे ही सपोर्ट करते रहिएगा। धन्यवाद।